महमूद के पास जो है से बारह पैसे हैं, मोहसिन के पास पंद्रह पैसे हैं। लेने का चीज़ है, ये खिलौना है। दूँगा तो ये बंदूक हो जाएगा, इससे जो मैं खंजर का भी काम कर सकता हूँ। तुम तुम्हारे खिलौने को अगर एक चिमटा दे दिया तो ये तुम्हारे खिलौना जो है चूर चूर हो जाएगा। कि बारी बारी से चिमटे देता उन लोगों खिलौने को हाथ लगाता है। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास एट के लेसन टू ईदगाह कहानी को लेकर के आया हूँ। ये जो है से प्रेमचंद का लिखा हुआ ईदगाह कहानी जो है से बहुत ही मार्मिक कहानी है, जिसके बारे में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है कि ईदगाह कहानी में जो भी मेन मेन पात्र आए हैं वो मेन मेन पात्रों को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और लिखने के बाद जो है से मैं आपको इस कहानी को बताता हूँ। देखिए हमने यहाँ पे ईदगाह कहानी में आए प्रमुख पात्रों का नाम मैंने यहाँ पे लिख दिया है। सबसे पहला जो है से यहाँ पे हामिद है, सबसे पहले हामिद है, दूसरा में जो है अमीना है, तीसरा में महमूद है, चौथा में जो है से मोहसिन है, पांचवा में नूरे है। ऐसे बहुत से मतलब लोगों की चर्चा यहाँ पे किया गया है, लेकिन मैंने यहाँ पे पांच पात्रों का जो है से मैंने लिख दिया है। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि ईदगाह कहानी का मतलब क्या होता है। देखिए ईदगाह कहानी जो है से लेसन टू जो है क्लास एट का, उसमें प्रेमचंद का लिखा हुआ है। प्रेम प्रेमचंद जो है से एक प्रमुख महान कवि हैं, वो जो है इस कहानी को लिखे हैं। यानी कहने का मतलब है कि ईदगाह कहानी के लेखक कौन है, तो प्रेमचंद है। ये कहानी जो है सो आपका एट क्लास में पढ़ना है और RB Hindi में आपको टेन में भी मिलेगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ईदगाह क्या होता है। तो ईदगाह का मतलब है कि वह स्थान जहां ईद के दिन नमाज पढ़ा जाता है, यानी ईद के दिन जहां नमाज पढ़ी जाती है वो स्थान को ईदगाह कहते हैं। देखिए क्या होता है कि ईदगाह के दिन यानी तीस रोज़ों के बाद, तीस रोज़ों के बाद जो है से ईद आता है और ईद आने के बाद जो है सभी गांव के बच्चे जो है से खुशी के मारे झूम जाते हैं। लेकिन ईद जो है से एक मतलब खुशियों का त्यौहार है और यही खुशियों के त्यौहार के दिन जो है अमीना के घर में जो है से खाने के लिए दाने तक नहीं रहता है। यानी कहने का मतलब है कि ईद के दिन जो है से क्या होता है कि सभी बच्चे खुश जो है से हो रहते हैं, सभी घर में जो है से नए नए पकवान बनते हैं, नए नए मिठाइयाँ बनते हैं, सेवइयाँ बनती हैं, लेकिन ईद के दिन जो है से अमीना के घर जो है से खाने के लिए दाने को नहीं रहता है। लेकिन बेचारी अमीना जो है से क्या होता है कि उठ करके, यानी कहने का मतलब है कि एक गांव है जिस गांव में रहने वाले क्या हैं कि एक मतलब अभागिन स्त्री है जिसका नाम है अमीना। यानी अमीना की अगर चर्चा करते हैं तो अमीना जो है से एक अभागिन स्त्री है और अमीना के घर में जो है से अमीना का एक जो है से पोता है जिसका नाम है हामिद। और हामिद के माता पिता भी रहते हैं, लेकिन हामिद का माता पिता जो हैं से बाप जो है से हैजे की बीमारी के वजह से क्या होते हैं कि ऊपर वाले के प्यारे हो जाते हैं, यानी उनकी मृत्यु हो जाती है। और हामिद के माँ जो है से पीलिया यानी पीला होते होते क्या करती है, ये भी जो है से मर जाती है। तो यानी गांव में, उस गांव में जो है से उस गांव के एक घर में सिर्फ अजी जो है सो वो अमीना रहती है और अमीना के जो है से एक पोता रहता है जिसका नाम है हामिद। ये जो है से दुबला पतला गरीब सूरत का जो है से लड़का होता है। ये इसका उम्र जो है से चांस चार से पाँच वर्ष का रहता है। ये जो है ऐसे हामिद जो है हामिद जो है ऐसे मतलब सभी बच्चों के साथ जो है से मेला जाने के लिए ईदगाह पे, ईदगाह के जगह पे जहाँ पे मेला लगता है, ईद के दिन मेला जाने के लिए जो है से ज़्यादा जिद करता है। यानी हामिद जो है ऐसे अपने दादी से जिद करता है मेला जाने के लिए, लेकिन अमीना बेचारी कहती है कि ये कहीं जो है से मेला में जो है से भूल जाए। इसीलिए अमीना जो है से मन ही मन जो है से बैठ करके कुढ़ती है और सोचती है कि अगर इसको अकेला जाने दें तो पता नहीं क्या हो जाएगा इसको। लेकिन हामिद जो है ऐसे कहता है कि तुम डरना नहीं अम्मा, मैं जो है सबसे पहले घर लौट करके आऊँगा। अब जो है से क्या होता है कि सही बच्चे जो है से मेला जाने की तैयारी करते हैं और अमीना जो बेचारी सोचती है, हामी अथी हामिद के दादी अमीना सोचती है कि अगर मैं इसको साथ में लेकर के जाऊंगा तो यहाँ सेवैयाँ कौन बनाएगा। बहुत से जो है से मतलब आस पड़ोस के लोग जो है से आएंगे, साल भर का फेस्टिवल, साल भर का त्यौहार जो है से क्या ईद है, इसमें सभी को सेवैयाँ भी देना है, अनेक प्रकार के जो है से मिठाइयाँ बना करके देना भी है लोगों को। तो ये सोचती है कि अगर मैं इसके साथ मेला जाता हूँ लेकर के हाथ पकड़ करके तो यहाँ भी जो है से काम जो है से डिस्टर्ब होगा। इसीलिए क्या होता है कि हामिद जो है ऐसे अकेला ही जो है से बच्चों के साथ जो है से अपने घर से निकल चलता है। जैसे क्या होता है कि सभी बच्चे मेला जाने के लिए निकलते हैं तो रास्ते में जो है से बहुत तरह का जो है से नट नटखटपन जो है से दिखाते हैं, बहुत तरह से बहुत तरह की शैतानियाँ जो है से दिखाते हैं। शैतानियाँ क्या दिखाते हैं, कोई बच्चे जो है से पत्थर उठा करके आम को मारते हैं, उसमें से जो है से आम के मतलब बगीचा में से निकल करके माली जो है से उन लोगों को गाली देता है। इस तरह से जो है से क्या होता है कि बच्चे जाते हैं। जाने के बाद किसी तरह से जो है से हामिद भी बेचारा जाता है। हामिद एक सीधा साधा लड़का जो है से गरीब परिवार का है, जिसके घर में जो है से खाने के लिए जो है से ईद के दिन भी जो है से दाना नहीं था। इसके पास बेचारा के पास जो है से मात्र तीन पैसा था और तीन पैसा को लेकर के ही हामिद जो है से सभी बच्चे के साथ जो है से मेला जाने लगता है। हामिद के जो है से अगल बगल के जो भी गांव वाले दोस्त रहते हैं, वो दोस्त जो है से क्या होता है, उसका नाम जो है से महमूद है और महमूद के पास जो है से बारह पैसे हैं, मोहसिन के पास पंद्रह पैसे हैं, बारह पैसे यानी तीन चौके बारह, इससे चार गुना, यानी हामिद से चार गुना पैसा जो है से किसके पास है, महमूद के पास है, और हामिद से पाँच गुना पैसा जो है से मोहसिन के पास है। लेकिन बेचारा हामिद के पास मात्र तीन पैसा ही होता है। लेकिन उस समय जो है से जिस समय कहानी घाटा, जिस समय का कहानी है उस समय तीन पैसा, बारह पैसा, पंद्रह पैसा भी बहुत ज़्यादा होता था। उतने पैसा में लोग जो है से जा करके मेला से जो है से अच्छा से सामान खरीद करके मिठाइयाँ खा के जो है से आ सकते थे। तो सही बच्चे क्या होते हैं कि जाते हैं, शैतानियाँ करते हुए पहुँचते हैं। पहुँचने के बाद जो है ईदगाह पर जा कर के सभी बच्चे जो है, सभी लोग जो है से नमाज पढ़ते हैं। यानी लाखों सर जो है से अल्लाह के नज़र में जो है से एक साथ झुकता है, एक साथ जो है से उठता है। यानी ऊपर वाले की दृष्टि में जो है से कोई छोटा या बड़ा नहीं होते हैं, सभी जो है से एक समान होते हैं। यानी लाखों सिर जो है से अल्लाह के निगाह में झुकता है और जो है से एक साथ खड़े होते हैं। जब क्या होता है कि नमाज खत्म होता है तो सभी जो है से बच्चे निकल करके और सभी जो है से अपना अपना जो है से मतलब मेला जाने के लिए क्या होता है कि मिठाइयाँ के दुकान या फिर खिलौने के दुकान पे जो है से धावा बोलते हैं। यानी कहने का मतलब है जैसे ही ईदगाह से नमाज खत्म होने के बाद, नमाज जब खत्म होती है तो सभी बच्चे जो है से क्या होता है कि मिठाइयाँ और खिलौने के दुकानों पे धावा बोलते हैं। धावा मतलब है कि इस तरह से जाते हैं जैसे टूट पड़ते हैं।
वैसे ही जो है यहाँ पे ये सभी बच्चे चार पांच जो भी मतलब हामिद के गांव के साथ जाने वाले, हामिद के साथ जाने वाले जो भी बच्चे थे, वो सभी जो है एक टोली बना करके जाते थे। इसमें जो है सभी बच्चे अनेक प्रकार की मिठाइयाँ और खिलौने जो है से खरीदते थे। खिलौने खरीद करके जो है सो खाते थे। लेकिन हामिद के पास मात्र तीन पैसा ही था। इसमें जो है से बहुत से बच्चे शैतानी करते थे, जैसे नूरे हो गए, मोहसिन हो गया, महमूद हो गया, ये सभी बच्चे जो है से अनेक प्रकार की मिठाइयाँ, रेवड़ी ये सब जो है से लेते थे और खाते थे। लेकिन बेचारा हामिद के पास मात्र तीन पैसा था। ये सोचता था कि अगर मैं खा लूँगा तो ये जो है से तुरंत खत्म हो जाएगा, अगर मैं मिठाइयाँ खाता हूँ तो मेरा जो है से तीन पैसे यहीं पर खत्म हो जाएगा। लेकिन सभी बच्चे खाते थे और यहाँ पे जो है से इसको मुंह से जो है से मतलब चिढ़ाते भी थे। यानी कहने का मतलब है कि हामिद को जो है से बोलते थे कि लो हामिद तुम भी मिठाई खा लो, लेकिन उसको मुंह से जो है से मतलब मुंह पे सटा करके जो है से खींच लेते थे, जिसके वजह से हामिद को बेचारा को बहुत दुख होता था। हामिद के पास मात्र तीन पैसा ही था। जब मिठाइयाँ खाने के बाद सभी बच्चे जो है से मतलब गए हैं खिलौने के दुकान पे, तो हामिद भी जो है से पीछे पीछे खिलौने के दुकान पे चलता है। सभी बच्चे जो है से यहाँ पे महमूद जो है से क्या होता है कि महमूद जो है से आपको महमूद के पास बारह पैसे थे, उसमें जो है से कुछ पैसों से उन मिठाइयाँ खाता है और ये कुछ चार पैसे तीन पैसे से जो है सिपाही लेता है। यानी मेला में जो है से खिलौना के रूप में सिपाही बना हुआ रहता है, और सिपाही को लेता है कौन? महमूद। और उसके बाद मोहसिन जो है से उसके पास पंद्रह पैसा रहता है, उस जो है से मतलब मिठाइयाँ खाने के बाद वो जो है से भींचती लेता है। लेकिन ये सब खिलौने जो है से तीन पैसा चार पैसा के थे, लेकिन हामिद के पास मात्र तीन पैसा ही था। ये सोचता है कि अगर मैं मिठाई अगर मैं मिठाई या खिलौने ले लेता हूँ तो ये जो है तुरंत खत्म हो जाएगा। तीन पैसे लगा करके मैं खिलौने ले लेता हूँ, खिलौना अगर मान लीजिए कहीं रख देता हूँ तो चूर हो जाएगा। तो ये जो है मतलब सोचता है कि मैं क्या लूँ क्या लूँ, ये जो है इसके मन में चलता है। चलते चलते क्या होता है, इसके दिल में याद आता है कि ऐसा करते हैं कि मैं जो है चिमटा ले लेता हूँ, मैं चिमटा ले लेता हूँ, क्योंकि दादी जब रोटी पकाती है तो उसमें जो है दादी का हाथ जो है से जल जाता है। इसीलिए जो है से मन ही मन सोचता है कि मैं अगर चिमटा ले करके जाता हूँ तो गांव में जाने के बाद जैसे ही घर में जाऊँगा तो मेरे दादी जो है से देख करके कितना खुश होगी। खुश होने के बाद जो है से क्या होगा कि वो जो है से हमको दुआएं देगी और बड़ों बुजुर्गों की दुआ जो है से अल्लाह के पास जो है से सुनी जाती है, जो है से सोचता है। और मेरे दादी जो है से गांव में बताए कि मेरे पोता जो है से हामिद, मेरे पोता हामिद जो है से चिमटा लाया है तो सभी गांव वाले जो है से बहुत खुश होंगे, गांव वाले जो है से मेरे सराहना करेंगे, तारीफ करेंगे, मेरा पहचान जो है से एक अलग बनेगा। ये बेचारा सोच विचार करता है। तो ऐसे ही क्या होता है कि सोच विचार करते ही जैसे ही क्या होता है कि खिलौने के दुकान के बाद जैसे ही लोहा के दुकान पर जाते हैं तो सभी बच्चे वहाँ पे कोई नहीं जाते हैं, क्योंकि लोहे लकड़ की दुकान में जो है से बच्चों की कोई काम नहीं होता है। लेकिन हामिद बेचारा इतना सोच सोच वाला सोच वाला लड़का था, क्योंकि ये गरीब परिवार से था, इसके पास पैसा का जो है से महत्व था। तो ये बेचारा जो है से क्या करता है कि खिलौने के दुकान से जब जैसे ही हटने के बाद जो है से लोहे की दुकान पर जाता है, इसके सारे दोस्त जो है से वहाँ पे नहीं जाते हैं, क्योंकि उनको जो है से लोहा से कोई काम नहीं है।
लेकिन जैसे ही लोहा के दुकान के पास जाता है तो हामिद जो है सो वहाँ पे जाता है चिमटा वाले के पास। चिमटा वाले के पास जाता है, बोलता है चिमटा जो है सो कितने का है? तो चिमटा वाले बोलता है क्यों, तुम्हें क्या काम है, जाओ तुम। यानी कहने का मतलब है कि चिमटा वाला भी सोचता है कि छोटा बच्चा चार पाँच साल का ये चिमटा क्या करेगा। तो वो पूछता है कि बताइए ये बेचने का चीज़ है या नहीं है, बेचना है या नहीं है? बोले हाँ बेचना क्यों नहीं है। तो जो वो जो है सो मोल भाव करके किसी तरह से जो है सो मोल भाव करने के बाद हामिद बेचारा जो है सो तीन पैसा में चिमटा को ले लेता है। चिमटा में लेने के बाद जो है सो क्या होता है, चिमटा को ले करके जैसे ही आता है तो सारे दोस्तों जो है सो बहुत चिढ़ाने लगते हैं, बहुत हंसी मजाक उड़ाने लगते हैं। बोलते हैं अरे क्या लिया है, लेने का चीज़ है, ये खिलौना है, चिमटा क्यों लिया, चिमटा जो है सो कोई खेलने का चीज़ है। तब जो है सो हामिद कहता है क्यों नहीं खेलने का चीज़ है, कंधे पर रख दूंगा तो ये बंदूक हो जाएगा, और ये अगर मान लिया कि हाथ में ले लिया तो ये जो है सो फकीरों का फकीरों का चिमटा हो गया, इससे जो मैं खंजर का भी काम कर सकता हूँ। तुम्हारे अगर खिलौने को एक अगर चिमटा लगा दूँ तो तुम्हारे खिलौने जो है से तहस नहस हो जाएगा। यानी कहने का मतलब है कि हामिद जो है से जैसे ही चिमटा लेकर के जाता है तो वहाँ पे सभी दोस्तों जो है से बहुत मजाक उड़ाते हैं, उपहास करते हैं, बोलते हैं कि ये क्या लेने का चीज़ था, ये क्यों लिया है, चिमटा क्यों लिया, चिमटा कोई खेलने का चीज़ है। तो ये जो है सो चिमटा का वर्णन जो है सो काफ़ी अपने उत्साह उत्साहवर्धक शब्दों में करता है, बोलता है क्यों नहीं खेलने का चीज़ है, अगर मैं इस चिमटे को कंधे पे ले लूँ तो ये जो है सो बंदूक हो जाएगा, अगर मैं इसे हाथ में ले लूँ तो फ़कीरों का चिमटा हो जाएगा, इसे मैं खंजर यानी भोंकने का भी काम कर सकता हूँ। मैं तुम्हारे खिलौने को अगर एक चिमटा दे दिया तो ये तुम्हारे खिलौना जो है सो चूर चूर हो जाएगा। तब जो है ऐसी बातों सुनने के बाद जो है सभी बच्चे जो है से चिमटा के प्रति मोहित हो जाते हैं और सभी बच्चे जो है से रात रास्ते में जो है से गांव लौटने की रास्ते में चलने लगते हैं। चलते चलते क्या होता है कि सभी बच्चे मोहित के मोहित होने के बाद क्या करते हैं कि वो बोलते हैं कि ऐसा करो हामिद, मेरे भी जो है से हाथ में चिमटा दो, मैं भी तुम्हें खिलौना देता हूँ। तो हामिद बेचारा कोमल स्वभाव का था, वो जो है से मान जाता है। वो जो है से क्या करता है कि बारी बारी से चिमटे देता है, उन लोगों के खिलौने को हाथ लगाता है। लगाने के बाद जो है से सभी बच्चे घर पे आते हैं। घर पे आने के बाद जैसे ही हामिद जो है से अपने अम्मा के पास दौड़ करके जाता है, बोलता है कि हम अम्मा देखो मैं तेरे लिए क्या लाया हूँ। तो अम्मा जो है से बेचारी देख करके जो है उसके स्वभाव में जो है से एक यानी आंसू आता है, देख करके जो है से गले से लगा लेती है। गले से लगाने के बाद उसको लाखों दुआएं देती है और बोलती है कि क्यों बच्चा तुम जो है से ये चिमटा क्यों लाया, दिन भर जो है से भूखे रह गया। वो मन ही मन कुड़ती है और सोचती है कि बताओ कितना जो है से अपने दादी के लिए सोचता है, कितना जो है इसका कोमल हृदय का ये जो है से दिन भर कुछ खाया पिया नहीं, तीन पैसे जो था उसको जो है से चिमटा लेकर के आ गया। तो जो है से हामिद जो है से हामिद को गले लगा करके अमीना जो है से लाखों दुआएं देती है। इसके बाद जो है से यहाँ पे जो है से कहानी खत्म होता है। तो चलिए यहाँ पे जो है सबसे पहले मैंने क्या दाना किया जो है ईदगाह कहानी। तो ईदगाह कहानी का मतलब है कि ईदगाह क्या होता है, तो वह स्थान जहाँ ईद के दिन नमाज पढ़ी जाती है। और ईद जो है से तीस रोज़ों के बाद यानी रमज़ान के रमज़ान के महीने में तीस रोज़ा होता है, तीस रोज़ों के बाद जो है से ईद आती है। और ईदगाह का मतलब है कि जिस स्थान पे नमाज पढ़ी जाती है ईद के दिन उसे ईदगाह कहते हैं। इसमें हमने जाना हामिद के बारे में, जिसके पास तीन पैसे था वो जो है से दुबला पतला गरीब सूरत का लड़का था, चार बार चार पाँच साल का लड़का था और वो जो है से चिमटा लिया था।
दूसरा पात्र था अमीना, हामिद के दादी अमीना थी, जो बेचारी हामिद अभागिन स्त्री थी। अभागिन स्त्री का मतलब इसके पति तो पहले ही गुजर चुके थे, लेकिन इसके बेटा और पुत्र वधु भी जो है से मर गए थे, क्योंकि ये जो है से हामिद के हामिद के बाप जो है से हैजे की बीमारी की वजह से पहले ही जो है से गुजर गए थे, और इसके माँ जो है से पीली होती होती ये भी चल बसी थी।